आज हम कक्षा 7 की संस्कृत पीयूषम् का तृतीय पाठ है अभिलाष का अभ्यास कार्य करेंगे। सबसे पहले कुछ शब्द दिए गए हैं, इनका हम उच्चारण करेंगे। दीन रक्षाया पुनर्गेया त्यक्त्वा विनीत प्रार्थनैकेयं लोकोऽयं तदुद्धाराय। इस प्रकार से उच्चारण करके इनको आप, आप सुंदर सुंदर अपनी कॉपी में लिखें। एक पदेन उत्तरता, एक पद में उत्तर दीजिए। दीनेषु का देया, दीनेषु दया देया। कस्याः प्रतिज्ञा न हेया, किसकी प्रतिज्ञा नहीं छोड़नी चाहिए? दीन रक्षाया, दीनों की रक्षा की। मूढ़ता कस्मात् दूरे नेया, मूढ़ता किससे दूर ले जा रही है? देशाद। मानवानाम उद्धाराय पुनः का गेया, मनुष्यों के उद्धार के लिए फिर से क्या गाई जानी चाहिए? गीता। पाठात उचित पदानि चित्वा वाक्यम पूरे, पाठ से उचित पदों को चुनकर वाक्य पूरे करो। दीन रक्षाया तो यहाँ पर आ जाएगा दयालो जातु नो। मूढ़ता देशाद नेया, मूढ़ता देशाद द्रुतम दूरे त्वया, ये आ जाएगा। उद्धाराय पुनः गेया, तो उद्धाराय चैतेषां प्रभो गीता पुनर्गेया। यदेते बालका स्वीया प्रभो नो विस्मृतिम नेया। इस प्रकार से हम इन वाक्यों की पूर्ति कर लेंगे। रेखांकित पदानि आधृत्य प्रश्न निर्माणं कुरुत। रेखांकित पदों का आधार पदों को आधार बनाकर प्रश्न निर्माण करना है। मूढ़ता देशात् दूरे त्वया नेया, मूढ़ता देश से दूर तुम्हारे द्वारा ले जानी चाहिए, तो यहाँ पर का का देशात् दूरे त्वया नेया, तो क्या देश से तुम्हें दूर ले जाएगी। गीता पुनर्गेया तो हो जाएगा का पुनर्गेया, क्या पुनः गाई जानी चाहिए। उदाहरणानुसारम संधि विच्छेदम, इस उदाहरण के अनुसार इन शब्दों का संधि विच्छेद करना है। ठीक है। तद उपदेश अमृतम किम अधिकम यत् एते च एतेषां पुनः गेया। संस्कृत भाषा में अनुवाद करो। मेरी यह नम्र प्रार्थना है। मम इयं विनम्र प्रार्थना। देश से गरीबी दूर करें। देशाद निर्धनताम दूरी कुरु। कल्याण के लिए शिक्षा दें। कल्याणाय शिक्षाम देहि। स्वास्थ्य के लिए प्रदूषण दूर करें। स्वास्थ्याय प्रदूषणम दूरी कुरु।
उचित कथनानाम समक्षम आम, जो इनमें सही कथन है उनके सामने आम, आम का अर्थ होता है हाँ यानी सही। अनुचित कथनानाम समक्षम न इति लिखत, और जो अनुचित कथन है यानी जो गलत कथन है उनके सामने न लिखना है यानी नहीं। तो दीनेषु दया दृष्टि देया, दीनों पर दया दृष्टि देनी चाहिए आम। दीन रक्षा या प्रतिज्ञा है, दीनों की रक्षा की प्रतिज्ञा छोड़ देनी चाहिए न। प्रतिदिनम दंत धावनम कुर्वात्, प्रतिदिन दांत साफ करने चाहिए आम। सुंदरम लेखम न लिखे, सुंदर लेख नहीं लिखना चाहिए न। अब ध्यातव्यम, ध्यान देने योग्य बात है। धातु, धातु योग्यार्थ बोधना है, धातु के, धातु से योग्य अर्थ ज्ञात कराने के लिए यानी चाहिए अर्थ में यत प्रत्यय भवति, यत प्रत्यय होता है। जैसे दातुम योग्यम, देने के योग्य यदि हमें शब्द बनाना है तो दा धातु से यत प्रत्यय लगकर देयम बन जाएगा, जिसका अर्थ होगा देना चाहिए। अस्य त्रिषु, त्रिषु लिंगेषु रूपाणि भवन्ति, यत प्रत्ययांत शब्दों के रूप तीनों लिंगों में होते हैं। जैसे जब हम दा धातु से यत प्रत्यय लगाएंगे तो नपुंसकलिंग में बनता है देयम, स्त्रीलिंग में बनता है देया और पुल्लिंग में बनता है देयः, जिनका अर्थ होता है देना चाहिए। कुछ धातुओं से यत प्रत्यय लगाकर उनके रूप दिखाए गए हैं। दा धातु से यत प्रत्यय लगकर बनेगा देयम, नी धातु से यत प्रत्यय लगाने पर बनता है नेयम, हा धातु से यत प्रत्यय लगाने पर हेयम और गई धातु से यत प्रत्यय लगाने पर बनता है गेयम। तो बच्चों इस प्रकार से आपको इसका अभ्यास कार्य करना है। आपकी सहायता के लिए मैं शॉर्ट में, संक्षेप में अभ्यास कार्य के कुछ उत्तर प्रेषित कर रही हूँ। धन्यवाद।